So part 5 में हमने CBC के study material के according बात की थी retrieving करने के लिए data को query के help से और अब हम base में practical करके देखेंगे कि किस तरीके से हम query design view और wizard में बनाते हैं और किस-किस तरीके से हम उसमें criteria add करते हैं यह हमारा open office base है और इसमें आप हम सबसे पहले table देखते हैं हमारे पास में addresses, class, 10th, a details, department, employee और test यह कुछ tables हैं और इसमें पहले table है addresses addresses में data देख चेक कर लेते हैं डबल क्लिक करते हैं तो यह address वाले table में हमारे पास में 6 records अवैलेबल है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 जिसमें गौरफ, दीपक, फरहान, रवी, शिवांगी, दीपक, सावन इनकी entries पढ़ी हुई है इसमें हमारे पास एक table है जिसमें हम query करेंगे अब हम आते हैं query वाले section में यहां पर देखें तीन option है create query in design view use wizards to create query create query in SQL view according to CBSC curriculum prepare a query for given criteria, demonstrate to create using wizard and using design view wizard से query कैसे बनेगी और फिर design view से query कैसे बनेगी हम आते हैं पहले wizard option लेते है use wizards to create a query जैसे ही आपने यहां पर mouse लाया तो right hand side पर लिखा आ गया the wizard will guide you through the step necessary to create a query step by step इसमें काम होगा wizard का मतलब ही होता है किसी भी काम को step by step done करना query wizard का पहला step है field selection हमने पहले table लेनी कि हमें कौन से table से query बनानी है तो address वाले table है इसमें से हमें query बनानी है इसमें id, first name, last name, mobile number चार field है अगर आपको सारे record डिस्पले करने है तो आप यहां से यह double arrow बटन लेंगे एक एक करके कोई field insert करनी है तो single arrow बटन लेंगे हम सारे record डिस्पले करते है हमने इसको select किया अब सारे records इधर आगे तो पहला step था field selection तो हमें table के सारी field डिस्पले करनी है तो हमने सारी field यहां ले आए next step पर आगे बड़े short by अब हमें इसको ascending ये descending order में short करना है id wise, name wise ये last name wise id wise तो already है हम एक काम करते हैं इसको name wise short करते हैं तो name wise ascending order में हम इसे short करेंगे next करते हैं match all the following अगर आपको यहां पर कोई condition लगा नहीं है कोई criteria लगाना है तो आप लगा सकते हैं कोई भी criteria आप लगा सकते हैं जैसे आपने यहां पर कोई field ले ले ली मान लिजे first name is equal to अगर आपने यहां पर लिखा मान लो कोई नाम आप लिख देते हैं तो केवल वही नाम आपको दिखाए for example मैं यहां पर लिख देता हूँ dwpak deepak तो अब हमने क्या किया सारा record दिखाए match all the field address first name में चेक करें जो भी दीपक वाली value हो उनका record केवल दिखाए next करते हैं details और summary तो जितने भी records हैं वो सारे display हो जाएंगे में यह हमारी सारी fields हैं जो हम display करने वाले हैं overview अब कहता है कि query को display करें या modify करें हम कहते query को run करते हैं सीधर display करते हैं finish करते हैं अब आप देखिए इस पूरी table में 7 यह 6 records थे उसमें दीपक कुमार नाम के जो records थे जिनवे भी दीपक नाम था जैसे दीपक लाल दीपक सिंग तो वो record आपको केवल नजर आ गए तो query का सबसे बड़ा फाइदा यह है पूरी table आपको नहीं दिखाएगा केवल उतना data जितनी की आपको जरूत है तो यह अब आपकी यहां पर query बन गई है हम इसको बन करते हैं यह हमारी query address के नाम से query save हो गई है आप चाहें तो right click करके इसको edit कर सकते हैं तो जैसा हमारे अगर आप देखेंगे अब यह जो edit mode है यह design view है तो पहले हम edit से पहले आपको design view में query बनाना सिखाते हैं तो यह तो था wizards के through query अब आते हैं create query in design view यह design view है इसमें पहले आपको table select लड़नी है कि आपको कॉंसी table से query बनानी है for example address table हमने table add की इसे बंद करते हैं यहां पर हमें क्या-क्या field देनी है तो हमने का मुझे id दिखाओ second में मैंने का मुझे first name दिखाओ last name मुझे नहीं चाहिए और मुझे सीधा mobile number दिखाओ तीन field दिखाओ alias में आप यहां पर id कीजेगे कुछ और नाम दिखाना चाते हैं display पे तो वो लिख सकते हैं table address है आप जैसी क्लिक करेंगे already address आ जाएगा short करना है id wise तो यहां पर क्लिक कीजे name wise करना है तो यहां क्लिक कीजे mobile number wise करना है तो यहां पर क्लिक कीजे मान लेज़े मैं इसको short कीजेगे descending order में short करते हैं क्योंकि ascending में already short है तीनो field visible है कोई criteria लगाना है मैंने का greater than 2 जिनकी भी id 2 से उपर हो के वल वो record डिस्पले हों तो अब हमने एक design तयार किया conditions लगाई यह query run का option है run query F5 बटन भी आप दबा सकते हैं हमने run query पर क्लिक किया तो अब आप देखे id 6543 descending order में आ गया क्योंकि descending हमने लगाया था दो से जादा जिनका data है तो यहाँ पर देखेंगे id 0,1 और 2 यह तीनो data नजर नहीं आ रहे हैं क्योंकि हमने criteria set कर दिया तीन field नजर आ रही है id, first name और mobile number यहाँ पर query को save कर देंगे मान लिजे query 3 से save हो गई है तो यह तरीका है आप query को design view और wizards के तुरू बना सकते हैं simply किसी भी query को edit करना है तो right click कीजे और उसको edit कर लिजे आप इसमें कोई field बढ़ाना चाहते हैं, घटाना चाहते हैं, display कराना चाहते हैं, नहीं कराना चाहते मान लिजे आपको mobile number display नहीं कराना, query आपने save कर दी, अब आप इसे run कराएंगे तो इस पार mobile number नहीं आएगा, तो query में आप editing भी कर सकते हैं तो according to curriculum हमने criteria दिया, query को design view और wizards के तुरू बनाना सीखा single field, multiple field, criteria लगाए हमने, group किया data को, जैसे हमने वो दीपक के according name को सुरा सर्च किया last है इसमें use basic SQL command, तो basic SQL command के लिए मैं फिर आपसे कहूँगा कि आप हमारी SQL के उपर बनी हुई video ज़रूर देखिए, जो आपको description में इस part पर भी हमने available कराएं इस video के description में DDL और DML दोनों के SQL command समने दिए, तो create query SQL view option है यहां से आप SQL की query लिख सकते हैं और चाहें तो जो query आपने बनाई है उसका अगर SQL option लेखना है, मान लेजे आप query पर right click कीजे और edit in SQL view करेंगे तो यह एक पूरी command लिखिया गई, select id as id, first name as first name, last name as last name, from address where first name equals to दीपक तो यह आप query इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं, इसमें हम यह as option यहां से हटा देते हैं, क्योंकि हमें as की जूरूत नहीं है, हम alias यूज नहीं कर रहे हैं, कॉमा लगाएंगे simple और हम केवल first name तक की value ही print कराते हैं, मैं यहां से इस पूरी query को copy कर लेता हूं, इसको बंद करते हैं, create query in SQL view पर आते हैं, यहां पर हम यह query paste कर देते हैं, select id, first name, from address, where first name equals to दीपक अब आप इसे run कराएंगे, तो अब आप देखें, आपकी query run हो गई है, जिसका भी first name दीपक था, वो आ गया है यहां पर, और अगर यह आप यह where close यह नहीं लगाते हैं, यह where अटा देते हैं, तो अब क्या होगा, address वाले table में, जितने भी id और first name में, वो सारे के सारे print हो तो यह तरीका है, SQL query लिखने का, लेकिन यहां पर कई बार कुछ न कुछ restriction आपको मिलेंगी, MySQL पर आप इसको बहुत अच्छे समझेंगे, तो हमने CBSC के curriculum के according, query को design view में, SQL view में भी, और wizards के through भी, और simply हम किस किस तरीके से उसमें editing कर सकते हैं सीखा, और SQL commands के लिए, description में व complete कर रहे हैं, retrieving data using query, आपकी कोई भी हम से कोई query है, तो आप हमें comment करके जरूर पूछिए, हम उसको solve करने की जरूर कोशिश करेंगे,